नमस्कार और स्वागत एक बार फिर से आप सभी का हमारे हॉस्पिटल नौकरी के केरियर सेग्मेंट में दोस्तो जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे सेग्मेंट में हम आपके लेकर आते हैं healthcare से जुड़े ऐसे career option की जानकारी दोस्तों जहां पर आप अपने career को बना सकते हैं अक्सर दोस्तों जब भी बात आती है healthcare की तो दो-तीन career option पर ही हम आकर अटक जाते हैं जैसे की nursing, doctor, technician, etc. लेकिन दोस्तों इन career option के अलावा भी ऐसे कई सारे career option हैं जिनके बारे में दोस्तों हमें जाता जानकारी नहीं होती है और अपना career बनाने के बारे में नहीं सोच पाते हैं ऐसे में दोस्तों अगर आप 10 plus 2 के student हैं आपने 10 plus 2 complete कर लिया है और आगे healthcare में career बनाना चाहते हैं तो दोस्तों आपको हमारी इस वीडियो को अन तक जरूर देखना चाहिए क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में हम आपके लिए लिक रहा है एक और अच्छा career option एक ऐसे career option दोस्तों जिसमें आप अपनी career को बना सकते हैं एक 10 plus 2 के तोर पर यह 10 plus 2 आपने complete कर लिया हो अब क्या-क्या requirement होते हैं दोस्तों इसके बारे में हम जानेंगे इस वीडियो में ऐसे में आप सभी से request है कि हमारे साथ वीडियो मन तक बने रहें अगर आप जानना चाहते हैं दोस्तों career option के बारे में तो आहीं दोस्तों देर बॉटपी टेकनीशन एक healthcare worker होते हैं जो कि खयाल रखते हैं blood collection का या फिर दोस्तों उनका जो काम होता है तो basically दोस्तो जो phlebotomist होते हैं वो blood को निकालने का काम करते हैं for diagnostic purposes और साथी साथ दोस्तो जो भी medical laboratory technologist होते हैं या जो doctor होते हैं जो nurses होते हैं दोस्तो उनकी help करते हैं ये healthcare settings में अब सवाल उठता है कि दोस्तो ये क्या करते हैं तो again दोस्तो जो flipotomist होते हैं उनका काम होता है blood samples को collect करना यानि कि दोस्तो जो भी patient होते हैं जिनके भी दोस्तो blood को निकालना होता है चाहें वो नसो से निकालना हो या दोस्तो उनके finger tip से निकालना हो तो उसको निकालने का ये काम करते हैं इसके अलावा दोस्तों जो investigation होता है patient की condition का treatment progress का उसको करने का ये काम करते हैं उसके अलावा दोस्तों test करते हैं जहाँ पर भी दोस्तों blood group की जो है वो requirement होती है donor match करना होता है blood group के लिए तो दोस्तों वहाँ पर भी कही ना कहीं जरूरत होती है phlebotomist की अब आगे दोस्तों हम बात करें क्या responsibilities होती है phlebotomist के तौर आपकी तो दोस्तों यहाँ पर आपको patient interviews को करना होता है और check करना होता है patient के vital signs को यानि कि दोस्तों patient के क्या vital signs है blood group क्या है blood किस तरीके का है दोस्तों blood के regarding या specimen के regarding जो भी दोस्तों जरूरी information है वो check की जाती है उसके अलावा दोस् sample को laboratory में जिससे की दोस्तों ने test किया जा सके साथ इसाथ दोस्तों patient जो भी आते हैं उनके records को maintain करने का काम भी phlebotomist के under में ही आता है अब दोस्तों सवाल आता है कि phlebotomist आप कहां से बन सकते हैं या कैसे बन सकते हैं या फिर पहला सवाल तो यहीं आता है कि क्यों बने ठी लिए ज़ुरी होता है कि आप किसी भी तरीके का ऐसा certification program करें या इसी degree लें दोस्तों जो की जरूरी हो क्योंकि दोस्तों आप एक phlebotomist certification program को करने के बाद भी बन सकते हैं तो ऐसे में इस से better option नहीं हो सकता है कि आप एक certification program को complete करें जो क्योंकि कम duration का होता है उसके बाद दो दोस्तों आप 3-4 साल की डिग्री को परस्यू करें जिसके बाद दोस्तों आपकी जॉब की शुरुवात होती है तो दोस्तों अगर आप एक certification प्रोग्राम को लेते हैं उसके बाद दोस्तों आप लिबॉतोमिस्ट के तौर पर काम करते हैं तो दोस्तों easy आपको हो जाता है ब अगर आप एक certification program के through ही दोस्तों join करते हैं तो उसका benefit ये भी आपको मिलता है कि दोस्तों जो certification program होता है वो जल्दी हो जाता है और दोस्तों online आप कर सकते हैं यानि कि आपको किसी center पर जाने की जरूरत नहीं आप online भी ऐसे certification program को कर सकते हैं और benefit ये भी है दोस्तों अगर आप already काम कर रहे हैं जैसे आप मैंसे कई सारे लोग हो सकता है अल्डी काम कर रहे हो लैव में एक लैब टेक्शन के तौर पर या फिर आप असिस्टी करते हो लैब टेक्शन को तो दोस्तों उसके साथ में भी आप इन सर्टिपकेशन प्रग्राम को कर सकते हैं और दोस्तो एक अच्छा इंकम अपने लिए कराती हैं लेकिन दोस्तों हम आपका बताना चाहेंगे कैसे सर्टिपकेशन प्रग्राम के किस तरीके से दोस्तों आप अपने skills को जो है वो improve कर सके अब कौन से skills की दोस्तों बात हो रही है तो किस तरह से आपको collect करना है store करना है और transport करना है blood specimen को ठीक है तो blood को कैसे collect आपको करना है store कहां पे करना है किस तरीके से करना और ब्लेट को ट्रांसपोर्ट करने के तरीके क्या होते हैं इसके अलावा दोस्तों किस तरीके से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं infection control measures को यानि कि infection को कैसे रूखा जाता है उसके अलावा दोस्तों कैसे आपको यूस करना है personal protective equipment यानि PPE को जिससे कि दोस्तों dispose किया जा सके biomedical waste को इसके अलावा दोस्तों किस तरीके से आपको first aid देना है in case अगर कोई emergency आती है venipuncture के तौर पर यानि कि दोस्तों अगर blood को draw करते समय किसी भी तरीकी के emergency आती है तो किस तरीके से आपको first aid देना है जिससे कि आप आगे further जो भी दोस्तों situation आ सकती है उनको रोक सके तो दोस्तों ये सभी जो बाते हैं या आप एक course के दोरान सीख सकते है एक certification program अब कौन से certification program है दोस्तों इसके बारे में आगे वीडियो में बात करेंगे लेकिन अभी दोस्तों हम बात करते हैं क्या responsibilities है और क्या-क्या सीख सकते हैं दोस्तों आप इस certification program में तो किस तरीके सा आपको अपने skills को दोस्तों enhance करना है और जो भी इस liberty technician के तोर पर जो जरूवत होती है उसको कैसे आपको adopt करना है leadership capabilities दोस्तों आप सीख सकते हैं किस तरीके सा आपको survive करना है और lead करना है clinical laboratory team को क्योंकि जैसे ऐसे आप काम करेंगे आपका experience बढ़ेगा और एक समय के बाद दोस्तों कहीं न कहीं आप leader के तोर पर भी सामने आ सकते हैं इसके अलावा sound technical knowledge दोस्तों आपके पास होगी skills होगी कैसे आपको blood sampling को handle करना है और जो भी ऐसे patient दोस्तों जिनका ओलेडी blood निकल रहा है या bleeding हो रही है तो उसको आपको कैसे control करना है ethics और protocol दोस्तों आप सीख पाएंगे effectively दोस्तों collaborate कर पाएंगे और team को दोस्तों deal कर पाएंगे साथी साथ contribute कर पाएंगे disease prevention में quality कैसे बढ़ानी है दोस्तों अपने जहां भी आप काम कर रहे है healthcare setting की या laboratory की safety कैसे ensure करना है और equality के साथ कैसे deal करना है तो अब आगे बात करते हैं दोस्तों क्या eligibility criteria program का तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया 10 plus 2 आपका होना जरूरी है किसी भी stream से हो minimum requirement दोस्तों क्या है English की थोड़ी आपकी knowledge अच्छी होनी चाहिए यानि कि आप चीजों को अच्छे से समझ पाते हूँ marks दोस्तों minimum 40% marks होनी चाहिए 10 plus 2 में किसी भी stream से दोस्तों आप इसे कर सकते हैं और अगर आपको computer की knowledge है तो दोस्तों यह आपके लिए सोने पर सो आगा है यानि कि icing on the cake क्या duration है दोस्तों course की तो दोस्तों course की duration है वो है एक साल की जहां पर दोस्तों theory जो है वो 9 महीने का आपका theory का part रहता है और 3 महीने दोस्तों यहाँ पर on job training रहती है वहीं दोस्तों अगर हम certification program की बात करें तो 6 महीने का दोस्तों certification program होता है तो certificate course में क्या होता है दोस्तो cmlt होता है जो कि एक short term specialization course है 6 महीने का जिसमें 4 महीने जो है वो theory part पर focus किया जाता है अब यह offline और online दोन्यों ही mode में आप कर सकते हैं वो आपके उपर रहेगा उसके लावाद 2 महीने का दोस्तों internship होता है जो कि सिर्फ और सिर्फ offline ही होता है अब आगे अगर हम बात करें क्या पढ़ाया जाएगा आपको इन courses में जो दोस्तो anatomy और physiology के बारे में आपको पढ़ाया है आपको sample collections का reporting और documentation कैसे किया जाता है infection control practices क्या होती है जिसके तुरू आप control कर सके infection को biomedical waste management और universal precaution क्या है जो की बताए गए है तो ये सभी चीज़े दोस्तों आप इस course के दोरान सीख पाएंगे अब सवाल उटा है कि दोस्तों course आप कहां से कर सकते हैं तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ जो आप course हैं उन्हें join कर सकते हैं एक phlebotomy technician के तौर पर national skill development program center से दोस्तों आप इसे join कर सकते हैं इसके अलावा आप join कर सकते हैं at www.healthcare ssc.in दोस्तों ये website इस website पर जाकर दोस्तों आप इसे online join कर सकते हैं offline join करना जाते हैं तो दोस्तों national skill development program center से दोस्तों आप इन courses को join कर सकते हैं एक phlebotomy technician के तौर पर national skill development program जो हैं दोस्तों आपको हर जगह मिल जाते हैं इसके center किसी भी city में आपको दोस्तों इसके center मिल जाएंगे तो आपको बस क्या करना है, Google करना है, Search करना है, National Skill Development Program, अपने City का नाम डालिए, अगर आपको अलड़ी पता है, तो दोस्तो वहाँ पर जाकर आप Inquiry ले सकते हैं, और दोस्तो अपने सिस्किल को आप Improve करके, अच्छी खासी Income ले सकते हैं, कितनी Income ले सकते हैं दोस्तो, तो Init Private Hospital में, Medical Colleges में, Pathology Lab में आप जॉब कर सकते हैं, Blood Bank में जॉब कर सकते हैं, जो भी Private Clinics होते हैं, वहाँ जॉब कर सकते हैं, या फिर NGOs में भी आप जॉब कर सकते हैं, तो दोस्तो यह जगे हैं जो आप जहां पर आप जॉब कर सकते हैं, इन Certification या Diploma Program को करने के बाद, Short Time दो शे महीने या एक साल लगा कर, तो इस तरीके के दोस्तो benefit आपको देखने को मिल जाते हैं, इस program को करने के बाद, उन सभी candidate के लिए बहुत अच्छा है, जो कि BST Nursing, GNM या फिर दोस्तो तीन साल के या चार साल के जो technical courses हैं, उनको नहीं कर सकते हैं, तो उनके लिए दोस्तो य पूछा जाता है कि phlebotomy होता क्या है, तो दोस्तो यह एक procedure होता है, जहाँ पर needle का use करके, खून को निकाला जाता है, जिससे कि दोस्तो laboratory में या lab में टेस्ट किया जा सके खून को, उसके अलावा दोस्तो इसका purpose क्या होता है, तो दोस्तो यहाँ पर diagnose किया जाता है, कुछ ब पर example दोस्तो कई बार ऐसा होता है कि blood में बहुत ज़्यादा iron इखटा हो जाता है, iron की मात्रा बढ़ जाती है खून में, तो उस iron को निकालनी के लिए भी दोस्तो phlebotomy को perform किया जाता है, जो कि therapeutic कहीं न कहीं, एक skill है दोस्तो जो कि phlebotomy के अंडर में आता है, या phlebotomy इसे आप क्या सकते हैं, दوسरा question दोस्तो है कि phlebotomy होते कौन हैं, तो दोस्तो है professionally trained people होते हैं, professionally trained लोग होते हैं जो blood के samples लेते हैं testing के लिए, एक और question दोस्तो बूचा जाता है कि phlebotomy होते हैं, तो दोस्तो phlebotomy defer होते हैं लेकि ये doctor को assist करने का काम करते हैं, क्योंकि doctor तभी treatment दे स सकता है जब तक उनके पास diagnostic report ना हो अगर उनके पास diagnostic report नहीं है तो दोस्तों उसके आगे वो further treatment नहीं कर सकते हैं तो यहां पर ही डॉक्टर को दोस्तों असिस्ट करने का काम करते हैं एक flip optimist के तौर पर flip optimist आप कैसे बन सकते हैं तो दोस्तों आप एक diploma या certification program ले सकते हैं किसी भी रिकगनाइज आप प्रूफ इंस्टिशन से जैसा कि हमने आपको दो institution के बारे में बताया भी दोस्तों इस वीडियो में तो वहां से दोस्तों आप इसके बारे में जान करे सकते हैं आप इन courses को join करके एक flip optimist बन सकते हैं दोस्तों कितना समय लगता है एक flip optimist बनने में तो दोस्तों जैसा कि हमने बताया certification program को 6 महीने लगते हैं यानि कि certificate in medical laboratory technology यानि कि CMLT दोस्तों 6 महीने का course होता है वहीं दोस्तों अगला जो diploma course होता है वो होता है DMLT ठीक है तो DMLT दोस्त development programs enter से आप इससे join कर सकते हैं at last क्या neat की जरूवत होती है flip optimist बनने के लिए तो दोस्तों यहाँ पर neat exam की बिल्कुल भी जरूवत नहीं होती है जिस भी institution में आप apply कर सकते हैं वहाँ पर आप इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं कहीं कहीं पर दोस्तों ऐसा होता है कि जिस institution में या college में आप admission ले रहे हैं तो आपका शायद एक test या entrance exam कंड़क करें लेकिन दोस्तों वो कुछ ही colleges में institution में होता है तो उसके बारे में आप जानकारी ले सकते हैं तो दोस्तों आज इस video में हमने बात की कैसे आप बन सकते हैं एक flip optimist technician तो दोस्तों आशा करते हैं कि video आपको informative लगा होगा especially उन सभी 10 plus 2K students के लिए जो कि nursing में नहीं जा सकते हैं या बहुत ज्यादा costly courses को नहीं कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें comment section में comment करके ज़रूर बताएं वीडियो पसंद आया हो तो like और share करें चैनल को subscribe करें और जुड़े हमारे channel hospital नौकरी के साथ ऐसे ही और भी वीडियो को देखने के लिए तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद